Hello friends, welcome back to my channel Sikandar Tech 4 You. आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे e shram card बनाना। जैसे कि अभी तक कितने लोगों ने e shram card बना लिया है, देखिए मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है 29 करोड़ लोगों ने जो है e shram card बना लिया है। अगर जिसका नहीं बना है तो वो अपने घर बैठे अपने मोबाइल के ज़रिए e shram card बना सकते हैं और उससे जुड़े जितने भी लाभ मिल रहे हैं वो सब आप ले सकते हैं। तो e shram card बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा और इसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं आपके, वो सब मैं आपको बताऊंगी, इसीलिए पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा और बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले हमें जाना होगा अपने मोबाइल के ब्राउज़र पे, गूगल पे। तो आपको यहाँ पे सर्च करना होगा ई श्रम। e shram card पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर वाली जो वेबसाइट है इसकी ई श्रम होम पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके पास ये पूरी वेबसाइट ओपन होके आ जाएगी। अब देखिए यहाँ पर राइट साइड में जो है लिखा हुआ है कितने लोगों ने बनाया है। मैंने आपको पहले भी बताया था, जैसे उनतीस करोड़ सैंतालीस लाख अस्सी हज़ार आठ सौ तिरानवे लोगों के जो है e shram card इशू यानी कि बन चुके हैं। अगर आपको बनाना है तो आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा सबसे पहले रजिस्टर ऑन ई श्रम। तो हम यहीं पे क्लिक कर देते हैं। तो जैसे हमने यहाँ पे क्लिक किया है तो आपको सबसे पहले यहाँ पे डाल देना है एंटर मोबाइल नंबर, जो आपका आधार कार्ड से लिंक हो। तो हम यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल देते हैं। उसके बाद में जो आपका यहाँ पे कैप्चा है वो डाल देना है। यहाँ पे हम कैप्चा डाल देते हैं वैसे ही जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है। कैप्चे में अगर कुछ स्मॉल है तो स्मॉल डाले, कैपिटल वर्ड है तो कैपिटल डाले। और उसके बाद यहाँ पे आपको नो करना है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, are you an active member of employees, यानी कि आप ई पी एफ ओ के एम्प्लॉयज़ है या आपको कोई पी एफ वगैरह आता है। अगर नहीं आता है नो। अगर आपके पास पी एफ आता हुआ होता तो आप e shram card नहीं बनाने आते, तो इसीलिए हम यहाँ पे दोनों पे नो कर देंगे और यहाँ पे हमें सेंड ओ टी पी पे क्लिक कर देना है। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी आएगा, जो मोबाइल हम नंबर हमने यहाँ पे डाला है वो ओ टी पी हमें इसमें फिल करना होगा। तो हम यहाँ पे सेंड ओ टी पी कर देते हैं। अब यहाँ पे हमें ओ टी पी डाल देना है और यहाँ पे हमें सबमिट कर देना होगा। तो हमने यहाँ पे ओ टी पी डाल दिया है, अब हम यहाँ पे सबमिट कर देंगे। तो ओ टी पी डालने के बाद जैसे हमने यहाँ पे सबमिट किया, यहाँ पे हमें डाल देना है आधार नंबर। तो हम यहाँ पे आधार नंबर डाल देंगे, जो भी हमारे पास आधार नंबर है। अब हमने यहाँ पे देखिए आधार कार्ड नंबर डाल दिया है। अब आपको इसमें तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, फिंगरप्रिंट, आयरिस और ओटीपी। हमें ओटीपी के जरिए बनाना है, इसीलिए हम ओटीपी ही क्लिक रखेंगे। अगर आपके पास फिंगरप्रिंट मशीन है तो आप इस पर क्लिक कर सकते हैं या आयरिस से। तो उसके बाद में अब हम यहाँ पे डाल देंगे एंटर कैप्चा। तो यहाँ पे जो भी कैप्चा दिया हुआ है वो हम यहाँ पे डाल देते हैं। तो यहाँ पर हमने कैप्चा कोड भी एंटर कर दिया है। अब हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे I agree to the terms and condition for registration under e Shram portal. तो अब हम यहाँ पे सबमिट कर देंगे। जैसे ही हम यहाँ पर सबमिट करते हैं तो देखिए फिर से हमारे पास एक ओटीपी और आएगा, वो ओटीपी हमें यहाँ पे फिर से फिल कर देना है।
तो यहाँ पर हमने एंटर ओटीपी डाल दिया है। ये जो ओटीपी गया है हमारा, जो उस नंबर पे गया है जो हमारा आधार कार्ड से लिंक है, तो उस नंबर पे हमारे ओटीपी जाएगा और हम यहाँ पे वैलिडेट कर देंगे। जैसे ही हम यहाँ पर वैलिडेट करेंगे हमारे पास फॉर्म ओपन होके आ जाएगा। तो इसमें सबसे पहले हमें डाल देना है अपनी your personal particular age Aadhaar. यहाँ पे देखिए आधार में एक्स एक्स करके नाम आ चुका है और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आ गई है, फीमेल है ये भी आ गया है। अब हम यहाँ पे continue to enter other detail पे क्लिक कर देंगे। जैसे हम अदर डिटेल पे क्लिक करते हैं, पर्सनल इन्फॉर्मेशन में सबसे पहले हमें पर्सनल इन्फॉर्मेशन डाल देनी है। हम यहाँ पर सबसे पहले डालेंगे पर्सनल इन्फॉर्मेशन। तो उसके लिए हमें यहाँ पे देखिए रजिस्टर मोबाइल नंबर जो हमने ऑलरेडी डाल दिया था, इमरजेंसी मोबाइल नंबर अगर कोई और अदर डालना है तो डाल सकते हैं, ईमेल है तो आप डालें, नहीं है तो उसको स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैरिटल स्टेटस में आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और मैरिड है या विडो है, विधवा है या नेवर मैरिड, शादी नहीं हुई या डिवोर्सी है, जो भी है ना आप उस पर क्लिक कर देंगे। तो नेवर मैरिड पर हम क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर मदर्स नेम, जो भी आपका मदर्स नेम है वो यहाँ डाल देंगे, यहाँ फादर्स नेम डाल देंगे। यहाँ सोशल कैटेगरी में हम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे जो भी आपकी कास्ट है, एससी में आते हैं, एसटी में या ओबीसी में या जनरल में, तो हम ओबीसी में आते हैं, ओबीसी पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे डाल देते हैं फादर और मदर डिटेल। उसके बाद हमने यहाँ पे देखिए मदर नेम भी डाल दिया है, फादर्स नेम भी, सोशल कैटेगरी में ओबीसी ऐड कर दिया है। सोशल कैटेगरी सर्टिफिकेट, अगर आपके पास सर्टिफिकेट है, यानी कि कौन सा सर्टिफिकेट हमें यहाँ पे लगने वाला है, यहाँ पर हमारा लगने वाला है कास्ट सर्टिफिकेट, क्योंकि हमने ओबीसी डाला है इसलिए ओबीसी वालों का जो है कास्ट सर्टिफिकेट बनता है। यहाँ पे चूज़ फाइल करेंगे और जो भी आपके पास, अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पे ब्लड ग्रुप है तो यहाँ पे डाल देंगे, नहीं पता है तो उसको स्किप कर देंगे और यहाँ पर आपको नो पे ही रहने देना है। नॉमिनी डिटेल, अगर आपको कोई भी नॉमिनी डालना है तो आप उसका नॉमिनी डाल सकते हैं, नेम डाल देंगे, उसकी डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे जेंडर, अगर कोई भी नॉमिनी आप बनाना चाहते हैं तो नॉमिनी का एड्रेस यहाँ पे डाल देंगे, नॉमिनी का मोबाइल नंबर हम यहाँ पे डाल देंगे। अगर नहीं है तो आप इसको स्किप कर दें और यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे हम सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे हमारा नेक्स्ट ऑप्शन आएगा एड्रेस का। देखिए हमें ये सब जो है फिल कर देना है। पर्सनल इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मांगेगा, फिर एड्रेस, फिर education qualification, occupation and skills and bank detail. तो अब हम आ गए हैं यहाँ पे सेकंड नंबर पे एड्रेस, तो हमें यहाँ पे एड्रेस डाल देना है होम। तो आपका होम कहाँ पे है, नेटिव स्टेट पे आप क्लिक कर लेंगे, कौन सी स्टेट आपकी लगती है, तो यहाँ पर हमारी लगती है उत्तर प्रदेश, तो हम यहाँ पे उत्तर प्रदेश ले लेंगे। यहाँ पे हमने स्टेट सेलेक्ट कर लिए और डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेंगे, यहाँ पे कौन सी डिस्ट्रिक्ट आपकी है। स्टेट स्पेसिफिकेशन आईडी इसको हम छोड़ देंगे और यहाँ पे करंट एड्रेस में आपको देना है, अर्बन है कि आप रूरल है, शहरी है तो आप अर्बन पे क्लिक कर देंगे और एड्रेस लाइन नंबर वन पे आपको डाल देना है जो भी आपका एड्रेस है। दूसरे में भी लाइन में आपको सेम एड्रेस यही डाल देना है और यहाँ पे आप स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे। तो फिर से हम यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट कर लेते हैं जो भी हमारी स्टेट है और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेंगे फिर से। और यहाँ पे सब डिस्ट्रिक्ट तहसील, आपकी तहसील कौन सी लगती है तो आप यहाँ से तहसील सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में सिटी, आप अपने शहर का नाम डाल देंगे।
उसके बाद आपका आएगा पिन कोड, आपको यहाँ पे पिन कोड डाल देना है। तो यहाँ पर हमने पिन कोड भी डाल दिया है। अगर गलत होगा तो वो रॉन्ग लिखा हुआ आ जाएगा, तो सही हमने पिन कोड एंटर कर दिया है। अब स्टडिंग एट करंट लोकेशन, आप अभी कहाँ पर रह रहे हैं, आप अभी कहाँ रह रहे हैं और कब से रह रहे हैं, मोर देन कितने सालों से आप वहाँ रह रहे हैं, मोर देन 25 इयर्स, हम उससे पहले से रह रहे हैं, यानी कि 25 सालों से भी पहले से हम रह रहे हैं, तो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। और हम अर्बन है तो अर्बन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद में हम यहाँ से आएंगे एड्रेस, फिर से हमें एड्रेस डाल देना है जो आपका एड्रेस है, और फिर से एड्रेस लाइन नंबर 2 में डाल देंगे। फिर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेंगे, यहाँ पे सब तहसील सेलेक्ट कर लेंगे, यहाँ पे सिटी ले लेंगे और यहाँ पे पिन कोड एंटर कर देंगे। तो देखिए मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ पे दो बार आपको एड्रेस क्यों देना पड़ा है। यहाँ पे स्टेइंग, यहाँ पे आपको ये देना है करंट लोकेशन कि आप कहाँ रह रहे हैं, वो एड्रेस आपको यहाँ देना था और यहाँ पे देना था आपको जहाँ आप पहले रहते थे या जहाँ पर पैदा हुए हैं। तो अभी हम जो है सेम ही एड्रेस है, आप वहाँ पे कितने सालों से रह रहे हैं तो आप वही डाल देंगे। जैसे कुछ लोग ऐसे होते हैं दिल्ली चले जाते हैं, कोई कहीं शहर चला जाता है, तो यहाँ पे आपको पुराना एड्रेस घर का डाल देना है। तो यहाँ पे घर का एड्रेस डाल देना है। इस टाइम आप कहाँ रह रहे हैं वो एड्रेस आपको यहाँ पे डाल देना है और यहाँ पे सेवन कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद हमें यहाँ पे देना होगा एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो यहाँ पर हम डाल देते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन में सिलेक्ट कर लेते हैं आप क्या पढ़े हुए हैं, प्राइमरी क्या middle, secondary, high secondary, higher secondary, diploma certificate, जो भी आप पोस्ट ग्रेजुएट है या ग्रेजुएट है तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे हायर सेकेंडरी या सेकेंडरी जो भी आप हैं। और यहाँ पे आपको एजुकेशन सर्टिफिकेट अगर आपके पास है अभी तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। और यहाँ पे मंथली इनकम स्लैब, आपका मंथली इनकम स्लैब कितना है, 10,000 से ऊपर है क्या नीचे है या उससे ज़्यादा है, जितना भी है आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। इनकम सर्टिफिकेट है आपके पास तो आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। और जिसका हम बना रहे हैं उसका आय सर्टिफिकेट नहीं है, इनकम सर्टिफिकेट, तो आप इसको स्किप कर देंगे और सेवन कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद में आपको यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है are you working with any platform, mobile app, best service, आप इसमें से किसी चीज़ पे काम करते हैं, जोमेटो अर्बन जैसे कि या ओला कंपनी में, तो आपको नहीं करना है, करते हैं तो आपको यस कर देना है। प्राइमरी ऑक्यूपेशन में इजी कारपेंटर यानी कि प्राइमरी ऑक्यूपेशन में आप क्या काम करते हो वो आपको यहाँ पे डाल देना है। तो देखिए यहाँ पे प्राइमरी ऑक्यूपेशन में घर पे सिलाई करती है तो सिवर हैंड यहाँ पे हमने डाल दिया है ऑक्यूपेशन, और यहाँ पे कितने साल का एक्सपीरियंस है यहाँ पे ले लिया है हमने, 2 ईयर का है। और यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे, नहीं सेकेंडरी ऑक्यूपेशन ऑटोमेटिकली खुद आ जाएगा, डोमेस्टिक एप्लीकेशन में आता है। तो अब हम यहाँ से सेवन कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे जैसे हमने ऑक्यूपेशन डिटेल में सेवन कंटिन्यू किया, अब हमें लास्ट डिटेल भरनी है बैंक डिटेल। तो यहाँ पर हम डाल देंगे बैंक अकाउंट नंबर।
रिस्पॉन्स। तो यहाँ पर हमने बैंक अकाउंट नंबर डाल दिया है, बैंक अकाउंट होल्डर नेम यहाँ पे हम डाल देंगे, जो भी बैंक अकाउंट के होल्डर। तो यहाँ पर हमने आईएफएससी कोड भी डाल दिया है। यहाँ पे सर्च करेंगे हम तो यहाँ पर बैंक नेम और ब्रांच नेम आपको डाल देना है। जैसे ही हमने यहाँ पे सर्च किया है, यहाँ पे बैंक नेम और ब्रांच नेम ऑटोमेटिकली आ जाएगा। देखिए ये आ गया है। अब हम यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। कि हमने यहाँ पर बैंक नेम डाल दिया है, अकाउंट नंबर डाल दिया है और आईएफएससी कोड भी डाल दिया है। और यहाँ पे ऑटोमेटिकली जैसे हमने आईएफएससी कोड डालने के बाद सर्च किया तो बैंक नेम और बैंक की ब्रांच नेम ऑटोमेटिक आ गया है। अब हम सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे हमने यहाँ पे क्लिक किया है, यहाँ पे पूरी डिटेल आ गई है। आपका देखिए फ़ोटो भी ऑटोमेटिकली आ गया है। जो फोटो आपका आधार कार्ड पे था वो फोटो आपका यहाँ पे आ गया है, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर। अब हम यहाँ से जो है प्रिंट भी निकाल सकते हैं इसका, अगर आपको प्रिंट निकालना है तो राइट साइड में देखिए फ़ोटो के ऊपर लिखा हुआ आ रहा है प्रिंट। अब यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे हम और यहाँ से नीचे आएंगे, आप पूरी डिटेल देख सकते हैं जो भी आपने डाली है। अगर आपको कुछ इसमें गलत लग रहा है तो आप यहाँ से एडिट भी कर सकते हैं। और उसके बाद में अगर आपका यहाँ पे सब कुछ ठीक है, डिटेल जितनी भी आपने यहाँ पर डाली है, तो हमें क्या करना है, जैसे हमारी पूरी डिटेल आ चुकी है यहाँ पर। अब हम यहाँ पे देखिए डिक्लेरेशन में जो लिखा हुआ है ये सब क्लिक कर हुआ है। अब हम यहाँ पे राइट क्लिक कर देंगे। यहाँ पर I undertake that I am neither a member of government service, तो इसलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे और उसके बाद में आपको यहाँ पर सबमिट कर देना है। तो जैसे ही हमने यहाँ पे सबमिट किया, देखिए हमारा यहाँ पर e shram card ऑटोमेटिकली बन के आ गया है सक्सेसफुली। आप यहाँ से डाउनलोड UAN card पे क्लिक करके आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। यहाँ से हम स्क्रॉल डाउन करेंगे, देखिए आपका पूरा e shram card भी और e shram card नंबर वगैरह सब आ रहा है यहाँ पर। तो यहाँ पे आप डाउनलोड UAN card पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही हम यहाँ पे डाउनलोड UAN card पे क्लिक किया है तो यहाँ पर हमारा एक P D F, P D F आया है। तो यहाँ पे हम क्लिक करके ओपन करेंगे तो देखिए हम तो ये हमारा e shram card हमारी डिवाइस में सेव हो गया है। और अब हम यहाँ से जाएंगे फिर से जहाँ पे हमने रजिस्ट्रेशन किया था, स्क्रॉल डाउन करेंगे। अब यहाँ पे आपको कर देना है कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक, तो आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। तो फ्रेंड्स ये जानकारी आपको कैसी लगी? इजीली हमारा जो है e shram card घर बैठे बन चुका है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल्स पर नए आए हैं तो नई नई सरकारी योजना से रिलेटेड जानकारी के लिए आधार कार्ड, पैन कार्ड, बाकी जितना भी ये सब सरकारी जानकारी है स्कीम से, इसके लिए आप हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम आपके लिए नई नई वीडियो लेकर आते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिए। अगर आप इसको शेयर करना चाहते हैं अपने फैमिली मेम्बर या दोस्तों में भी आप इसको शेयर कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching. Good bye friends.